हेलो फ्रेंड्स मैं हिना खान अज फिर हाजरू हूँ आपके बीच में उमीद करती हूँ कि आप सब लोग बहुत अच्छे हूँगे और मेरी दूआ भी है कि आप सब लोग अच्छे रहें तो फ्रेंड्स कर लिया आगेंगे और मैंने सोचा आप मैं आपको होमइट तो उसके लिए फ्रेंट्स मैंने ये एक कीटर दूद ले लिया है जिसको मैंने तकरीबन 15 मिनट से बका रहे हैं और उसमें मैंने थोड़ी इसी ये सेफ्रॉन की पतिया डाल दी थी और थोड़ी और डाल दी इससे मेरी कुल्फी में बहुत अच्छी खुश्बू भी आती ह है और इसके कलर में भी फर्क आता है आगे का प्रोसेस में आपको बताती है कि मेरा दूद अच्छा खासा गाड़ा हो चुका है और इसका कलर भी चेंज हो चुका यह देखिए तो अब मुझे इसमें ये वन टी स्पून कॉन्फूर पॉर्डर है इसको मैंने थोड़ा पा इसमें गाड़ा पड़ा जाएगा और सैफ्रोन इसलिए कि पॉन्फूर की इसमें अब मैं यह इसमें 3 टेबल स्पून मिल्क पॉटर डाल देगा तो हो सकते हैं आज कर किसी के घर में मिल्क पॉटर ना हो तो आप दो ब्रेट के पीछ लेके इसके किनारे काटके इसको मिक पकने देना है यह बहुत जल्दी काड़ा हो जाएगा और सैफ्रोन से मेरी स्मेल बहुत अच्छे आएगी बिल्कुल बाल बाल की तरह बनेगी और फ्रेंज हो सकता है कि आजकल किसी की खर में सैफ्रोन खतम हो गया हो तो आप उसकी जगा छोटी लाइची का पॉटर भी कि यह दिखिए हमारा गाड़ा पन होना शुरू हो गया और अगर आपको लगे कुछ से फ्रॉन का मिया जादा है तो आप थोड़ा सा इसकी दो चार्लिक्स होटान सकते हैं आपको इलाची फ्लेवर पसंद है तो आप इलाची डाली और मैं इसको थोड़ा सा गाड़ा कर करने के बाद मुझे शंक च antig attach करने के बाद मैं आपको चल्फिय का इıl होने लगा है अब यह लग रहा है लेकिन फॉदय की वज़ेसे थन्दा होने पर और साथा गाड़ा seriously मैं इसमें थोड़ा सा ये खोया अट करेंगे करीब खोया ऑप्शनल है अगर आपके पास है तो चीक है मेले पास आज कहीं से आ गया था बिल्कुल तालदा खोया तो मैंने डाल गया नहीं तो फिर ड्राइए मिल्क और कॉन फ्लोर से ही बहुत दादा गाड़ा पना आ जाता आपको दिखाते हूं अब यह मैं इसमें हाफ कप शुगर अट कर रहा है हल्की मिठी आप जिसी साब से मीठा पाते हैं आप उसी साब से मीठा रखिए इसको मैंने और मुझे रूम टम्प्रेचर पे लाना है ऐसे चाहिए तो जल्दी जल्दी गुमा लिजे तुवा पांची की नीचे रख देती हूं थो जाए तो मैं आपको फिर आपके का प्रोसर्स वताती हूं लिखी वस आपको इतना ही इसको गढ़ा रखना कुए नहीं है आपके पास तो आप पस कॉन फ्रूर डाल दीजे कॉन फ्रूर मीन है तो ब्रेट को पीसके डाल दीजे आच तो इसी तरह हो जाता है और चोटी लाइची तो सब के पास होती है चोटी लाइची का फेवर दे दीजेगा अगर आपके पास सैफ्रोन नहीं है तो तो मैं भी आपको आपके का प्रोसेस जैसा कि आप देख सकते हैं देखिए मेरा ये जो मैंने कुल फीक लिए मिक्शर बना लेकर अगर आपके घर में बच्चे हैं तो उनके लिए इस तना से बना के रख दीजिए खुश हो जाते हैं वह बाद में थोड़ा सा जब यह जम जाए तो इसमें एक स्टिक लगा देते हैं और अब मैं यह इस टाइप का एक जिबा है मेरा यह अप्रिकॉट का आपके प क्योंकि पॉलेथिन में जब यह जम के निकलेगा तो इसको निकालने में हासानी रहेगी पुरा रोल बनके निकलाएगा यह देखिए इस तरह यह मैंने पुराइश को आशे भलिया है मेरा यह बिल्कुल ठंडा हो चुका है और चार मैंने यह भने हैं ऐसे फिल कर लिए हैं अब मैं इसको फ्रीज करूंगी जो खुड़ा सा मेरा बचा है इसको मैं टाइप से इसमें डाले दे रही हूं कि यह तो वन के जी में मेरी इतने कुछ भी बन गई यह बहुत आराम से मेरे खियार में पांचे साथ लोग खा सकते हैं और मैं अब इसको मैं फ्रिजर में रखने जा रही हूं कम से कम चार शे घंटे के लिए और बीच में अभी इसमें मैं थोड़ा सा जब यह जम कि यह बहुत ही अच्छी मलपुआ बनाने की पैसर पी बताती हूं उसके लिए मैंने यह एक कप इतना बड़ा खोया लिया है आपके पास खोया ना हो आप ड्राय मेल्क ले लीजिए अगर वह भी ना हो तो मैदा और यह ड्राय फूट रगेरा डाल दीजिए कोई बात नह ही वह भी ठीकी बनेगा अब इसके लिए मैंने एक कप बिल्कुल इतना बड़ा खोया इतना बड़ा मैता और यह दो कर दो टीस्पून सुझी एक पिंच बेकिंग वाटर सबको अच्छे से मिला देना है और यह गरम दूच्छे अब मुझे इसको मिक्स करना है तो फ्रें हैं और एक तरीका और भी मालपुआ Strength नहीं कर दो गांटी है तो चाशनी वाले में ही नहीं पढ़ती है और ऑलो बिन चाशनी वाला होता है वह मैदे में ही शूगर अपने नहीं कि ओरड़ी जितना अब कहाँ थिए तो शूगर के साथ थोड़ा घ्राई कर आके को फुराओंडरए तो जाए वाले माल्पोवर में जाते हैं तो दुरा- ठोड़ा जरकर मुझे मिल्कालए करना है लुएज़ गाले को फृट टूरे की बनाने करना है और उनके करना नहीं करना है आणिके मेरे माल पोवर में गी Gurmen Questions गारे ? बढ़ें तो मैं ठोड़ा पानी और दाल दूंगी है थोड़ा सा सैफ्रोन डाल विखो तो छोटी लाइची डाल दीजे और मैंने वेटर ने भी थोड़ा सा सैफ्रॉन डालें अब मेरा बटर बनके अच्छा तो प्यार हो चुका है मैंने बहुत थोड़ा मेरा देशी की है अगर आप और रिफाइंड ओल में तलना चाहे तो उसमें भी तल सकते हैं आप मुझे इसको पुआ को तलने के लिए इस तरह से गोल स्पून में एक स्पून ले लेना है और इसको बस यह इस तरीके से एक ही जधा पर यह डाल रहा है इस तरह के फ्लाट बर्तन में आप लेंगी तो कहीं हो जाएंगे और थोड़ा वैसे बर्तन में लेंगी तो एक बार में एक बनेना शायत है तो इसे समाल पुआ बनाने की तीन टेस्ट आते हैं वैसे तो आपने देखा हुआ गुजिया भी मैदे और खोई की ही बनती है तो इसमें थोड़ा गुजया का भी टेस्ट आता है जब मैं इसको चाशनी में डालती हूँ और अगर आप इसके ऊपर बनाने के बार थोड़ा मावा या मलाई डाल दीजिए तो शाही की इसका टेस्ट आता है और पुआ का तो तो इसमें मुझे तीन टेस्ट में अब मु अस्तुना साही मेरी अभी सिम है सिम पर फ्राइए कर रही हूँ हूँ है यह तो इसम पर अंदर तक पो जाएंगे बहुत आदा नहीं एक मिनट यह मेरी चाशनी भी बनके तयार हो चुकी है थोड़ी सी गाड़ी ओग यह से जादा हमें नियु करिए अपने पुएक को नि यहां से निकालके मुझे गरम चाशनी में ही डाल देना है सिर्फ दो मिनट इस तरह से और अब मुझे इसको निकालना है आप में इसको भी निकाल देना है दोनों को अब यहां सा पुश करके निकाल दिया अब यह मुझे इसमें डाल देना है थोड़ा सा मुझे ऐसे कर देना ताकि चाशनी शकेंदर आचाए मैंने बहुत बड़ा साइज में बनाया है छोटा ही बनाया है ताकि कोई एक के बजाए दूंवी खा ले अब रमी है और यह देखिएगा मैं थोड़ा जाफराण डाला यह बाजार के भी फूएस उजादा ही शर्ण अच्छा बनाऊगे रिवार भी डाल रहा है सेम इसी प्रोसेसर एक ही जगा बिल्कुल स्पून रोग यह दुखिए अपने हापको सर्कल शेप ले ले लेता है कि मैंने इसको सेफ्रों का फ्लेवर जिया है तो यह थोड़ा सा राजस्तानी का टेस्ट आजाता है तो मिनट हो गया है अब मैं इसको निकाले देगा कि मेरे बहुत बहुत टेस्टी बन के तयार हुई है तो आजकल खुए नहीं मिल रहा अशा तो नहीं मिलेगा आगे आप बना लीजेगा आवेसे मिल राइक हो यह अशा नहीं है अब मैं आपको हर दिखाती हूँ मैंने उसी प्रोसेस से इसको भी पलट दिया है और अब मुझे इसको भी कंसेकं एक से देड़ मीनट सिंपे पकाना कि कि इतने अच्छों फ्रॉफी बिल्कुल बन रहा है अब मैं इसको चाशनी मिल्सी तरीके से डाल देती हूँ चाशनी हलकी गरम होने चाहिए तब ही दो मिनट तक भीग के सॉफ्ट होने इसके अंदर तक चाशनी चली जाएगी कि मेरे मालपुआ बनके बिल्कुल तायान हो चुके हैं कितने अच्छे और थोड़ी दियर में चलिया मैं इसको गांडिश कर लेती हूँ थोड़ा सा अगर मैं इसमें टूपीस में इस तरीके से मलाई लगा देती हूँ तुभी यह मुझे शाहिपीस का ही टेस्ट देगा अब मैंने एक पीस में लगाई है थोड़ा सा गांडिश कर दीजिए शाहिपीस का टेस्ट आजाएगा इस तरीके से और अगर मैं इसके ओपर इस तरह से मावा डालती चली जाती हूँ तो भी शाहिपीस का टेस्ट आएगा और पोएगा तो टेस्ट आई ही रहा है इसमें दोनों फीटेस्ट आते हैं कि शाहिपीस भी मैदे और खोएगा ही बनता है और मालपुआ जो है वह फिरे अगर शिर्फ मैदा में शक्रदाल के बनाए तो फो इक तरीकर से और भी बनता उसी में शक्रदाल के ज्राए वाला अदमाग में लुथ होकी मेरी गार्णि Surprisingly और देखे कितनी जल्दी और कितना टेश्टी बनता है उमीद से ज़ादा अच्छा बनेगा तो फ्रेंड्स बनाईए खाईए और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर करिए और मुझे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने कम से कम यह 6-8 गंटे के पाद यह कुल्फी निकाली है और यह दिखिए मैंने थोड़ा सा इसको पानी में 2-3 मिनट पहले रख दिया था अब मैं आके दिखाते हूं आपको कुल्फी को मुझे इस तरीके से थोड़ा सा नाइफ की हेल से ऐसे कर दिना है यह दिखिए पूरी पिल्कुल इसली बाहर निकल आई है इसको मैंने अभी 2-3 मिनट पहले बाहर रख दिया था कि इतनी अच्छी बाजार से ज्यादा टेस्ती बन के तयार हुया आप उसको ख रौध में आफ पहलेट कि लाहर करना मुझे और है साथ बोलिया मत भूलइगा सब्सक्राइब कर दिखें यह बाजार के टेस्स के श्यादा अच्य कश् inscription किन बिलुटेंगे तयार हुई है यह वाह बनने रिख आप आप बना.. और अपने कमेंस में इसाथ शयर करना मत भू सब्सक्राइब करें प्लीज मेरे चैनल को थांक यू सो मुझ बाइबाइब